दोस्तों, tata motors की बात करें, स्टॉक ने लोगों को ज़बरदस्त रिटर्न देना शुरू कर दिया है और इसके पीछे वजह यह है कि कंपनी आ गई है प्रॉफिट में। पिछले कई समय से कंपनी लगातार लॉस में थी, अब कंपनी ज़बरदस्त प्रॉफिट में आ चुकी है और 2016 के बाद पहली बार कंपनी ने डिविडेंड भी दिया है। अब यहाँ पे एक्स डेट हमारे सामने है, कब तक शेयर अगर आप खरीदोगे तो आपको डिविडेंड मिलेगा, वो भी जानेंगे। इसके अलावा टाटा टेक्नोलॉजी का आईपीओ आने जा रहा है और ग्रे मार्केट में अभी से इसमें धूम मचने लगी है और आप देख सकते हो कि जिस तरह से लिस्टिंग बहुत ज़बरदस्त होने की संभावना बनने लगी है, तो क्या टाटा टेक्नोलॉजी के आईपीओ में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। दूसरी तरफ tata motors बहुत जल्द पूरी तरह से डेट फ्री होने जा रही है और इसके अलावा यूके में एक बड़ी गीगा फैक्ट्री लगने जा रही है ईवी बैटरी के लिए। तो आप ये समझ ही सकते हो कि बहुत सारी बातें हैं जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या इस समय हमें tata motors में निवेश कर लेना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले अगर हम फ्राइडे के कारोबार की बात करें तो स्टॉक 626 पर क्लोजिंग दी, जहाँ पे 0.74% की तेज़ी देखने को मिली। तो आपने देखा ही होगा कि बाजार में बहुत ज़बरदस्त गिरावट हुई थी। बीएसई सेंसेक्स में लगभग 900 पॉइंट की भारी गिरावट हुई थी। अब इस गिरावट के पीछे वजह थी एफआई की बिकवाली। एफआई लगातार जो पिछले दो महीनों में बहुत ज़्यादा खरीदारी कर चुके हैं, अब उन्होंने प्रॉफिट बुकिंग शुरू की है और इस वजह से बाजार में गिरावट हुई। उसके बावजूद भी tata motors के शेयर में जो पॉजिटिव क्लोजिंग है वो इशारा करे कि यहाँ पे इस लेवल पे अब लोग अभी भी इसमें खरीदारी करना पसंद करें, न कि यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना पसंद कर रहे हैं। यहाँ पे आपको पता ही होगा कोरोना काल में स्टॉक 65 के आसपास था, वहाँ से जो दौड़ा तो इसने आप देख सकते हो कि बहुत ज़बरदस्त रिटर्न दे दिया है। पैंसठ रुपये का स्टॉक 626 के आसपास है, बहुत ज़बरदस्त रिटर्न ये दे चुका है। यहाँ पे अगर आप देखें तो सिर्फ सिक्स मंथ में स्टॉक ने 53% का बम्पर रिटर्न दे दिया है। जो स्टॉक 400 के आसपास था वो 600 तक पहुँच गया है। अब यहाँ पे एक कंपनी जाने देने जा रही है, देख सकते हैं कि डिविडेंड, तो 2016 के बाद पहली बार हमें डिविडेंड मिला। इससे पहले 2016 में दिया था, फिर उससे पहले अगर आप देखें 2014, फिर 2013, 12, तो रेगुलर डिविडेंड कंपनी दे रही थी। लेकिन उसके बाद में कंपनी जब लॉस में आ गई तो डिविडेंड देना बंद कर दिया क्योंकि कंपनी ऑलरेडी लॉस में थी। अब यहाँ पे देख दो कि 100% डिविडेंड देने का ऐलान किया, पर शेयर आपको दो रुपये का डिविडेंड मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हो कि इसकी डेट जो है यहाँ पे आप समझ सकते हो कि एक्स डेट है अट्ठाईस सात दो हज़ार तेईस। तो 28 के पहले अगर आपके demate account में शेयर होंगे तो बिल्कुल आपको इस डिविडेंड का फ़ायदा होगा। तो अभी आपके पास मौका है, आप खरीदारी कर सकते हैं, आपको बिल्कुल डिविडेंड मिलेगा। अब यहाँ पे देख सकते हो कि कंपनी अपना क्वार्टर वन के रिजल्ट की डेट भी डिक्लेयर कर चुकी है। 25 जुलाई को कंपनी का रिजल्ट आएगा और रिजल्ट इस बार बेहतर रहने की पूरी उम्मीद है, क्योंकि लगातार हमने देखा है कि काफ़ी अच्छा बिजनेस बढ़ रहा है। जो भी नए व्हीकल आ रहे हैं वो काफ़ी तेज़ी से पॉपुलर भी हो रहे हैं और सेल काफ़ी अच्छा हो रहा है। और जगुआर लैंड रोवर का जो बिजनेस है इनका ग्लोबल मार्केट में लग्जरी सेगमेंट में वो भी काफ़ी अच्छा कर रहा है, तो असर पॉजिटिव होने की पूरी संभावना है। अगर हम पिछले साल भर के अगर रिजल्ट की भी बात करें तो काफ़ी बेहतर परिणाम हमने देखे हैं।
मार्च 2022 में देख सकते हो कि seventy eight thousand four hundred thirty nine rupees के आसपास रिवेन्यू था, जो लगातार बढ़ा हर क्वार्टर में, और मार्च 2023 तक ये बढ़ के one lakh five thousand nine hundred thirty rupees तक पहुंच गया। बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से रिवेन्यू बढ़ा है और ये इशारा है कि स्टॉक आने वाले समय कमाल कर सकता है। यहाँ पे कंपनी के लॉस प्रॉफिट की भी बात करें तो मार्च 2022 में वन थाउजेंड थर्टी थ्री रुपीज़ का कंपनी को लॉस था और जून में तो ये लॉस बढ़ के फाइव थाउजेंड सेवन रुपीज़ तक पहुंच गया। लेकिन उसके बाद में रिकवरी शुरू हुई। दिसंबर में कंपनी आ गई प्रॉफिट में, two thousand nine hundred fifty eight rupees का प्रॉफिट हुआ, जो मार्च 2023 में बढ़ के five thousand four hundred eight rupees तक पहुँच गया। और इस बार आशा करें कि ये जो प्रॉफिट है यह टेन थाउजेंड करोड़ रुपये तक पहुँचने की संभावना बन रही है, क्योंकि रिजल्ट बेहतर हो रहे हैं लगातार। अब यहाँ पे देख लो कि एक बड़ा सपना पूरा हो रहा है। यूके में एक फाइव बिलियन डॉलर का निवेश करके एक गीगा फैक्ट्री लगाने की घोषणा की है टाटा ग्रुप ने। तो ईवी सेगमेंट ही आने वाला जो है फ्यूचर है, क्योंकि पेट्रोल और डीजल की कारें बंद होगी और ऑलरेडी यूके ने तो कह दिया है कि 2030 के बाद वहाँ पे किसी भी प्रकार के ईवी व्हीकल के अलावा दूसरे व्हीकल नहीं चलेंगे, यानी पेट्रोल डीजल के व्हीकल सारे बैन कर दिए जाएंगे। और ऐसे में ईवी बैटरी का कामकाज बढ़ने वाला है। और इसी अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाने के लिए देख सकते हो कि टाटा ग्रुप ने पहले ही वहाँ पे ईवी बैटरी के निर्माण की अनाउंसमेंट कर दी है और इसका फ़ायदा भी मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी यूके गवर्नमेंट भी इनको सब्सिडी देने को तैयार है, क्योंकि कम से कम फोर थाउजेंड नए रोज़गार होंगे। ऐसे में वो इस मौके को छोड़ना नहीं चाहते और ये फैक्ट्री जो है दोनों के लिए फ़ायदेमंद होने वाली है। tata motors के लिए यहाँ पे जो उनका लग्जरी सेगमेंट है उसके लिए ईवी बैटरी वो उनके खुद अपने हिसाब से निर्माण कर पाएंगे अपने यूके के प्लांट में, जिससे फ़ायदा tata motors को होगा। तो ये बहुत बड़ी बात है, यानी आप समझ सकते हो कि एक जिस तरह से एक के बारे डिसीजन लिए जा रहे हैं वो काफ़ी शानदार है। इसके अलावा देखें तो टाटा ग्रुप ने अपनी तरफ से डिसाइड किया कि आने वाले समय में वो नेट जीरो डेट पे जाएंगे, यानी 2024 तक के लिए एक तरह से उन्होंने डेडलाइन बनाई हुई है कि tata motors पूरी तरह से अपने कर्ज मुक्त हो जाएगी और इसकी कोशिश शुरू कर दी गई है। लगातार आप देखें तो डेट कम करने की कोशिश करें। अभी फिलहाल देखें तो फिफ्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का डेट है 2022 के ये करीब था, लेकिन अब इसमें देखें तो कमी आनी शुरू हो गई है। और अब ये देख सकते हो कि आईपीओ आने जा रहा है, तो ये जो टाटा टेक्नोलॉजी का आईपीओ आएगा इससे जो रकम मिलेगी उसका फ़ायदा ये होगा कि उससे वो डेट पुराना क्लियर कर लिया जाएगा। तो एक बड़ा रास्ता तलाशा है। उसके अलावा भी बहुत सारे एसेट जो काम में नहीं आ रही है tata motors के, उसको बेच के भी डेट क्लियर करने की कोशिश की जाएगी। किसी भी तरह से कंपनी बहुत जल्द कर्ज मुक्त होने की कगार पे खड़ी है। अब यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है कि टाटा टेक्नोलॉजी का आईपीओ आने जा रहा है। टाटा टेक्नोलॉजी जिसकी शुरुआत देख सकते हो कि 1989 में हुई थी और ये देख सकते हो कि टाटा ग्रुप की यानी tata motors की ही सब्सिडीज कंपनी है और यहाँ पे टाटा टेक्नोलॉजी का आईपीओ आ जाएगा। tata motors अपनी जो शेयर है उनके होल्डिंग के वो यहाँ पे कुछ बेचेंगे और इसका आईपीओ आप देखें तो आने वाले समय कुछ धमाल करता हुआ दिखाई देगा। तो आप ये देख सकते हो कि अभी इसकी ऑफिशियल डेट तो अनाउंस नहीं हुई है, लेकिन उसके पहले ही ग्रे मार्केट में धमाल मचाने लगा है इसका आईपीओ और आईपीओ को लेकर लोगों का रुझान बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। ग्रे मार्केट में प्रीमियम देखें तो करंटली इसका पर शेयर हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर चल रहा है। तो ये आप समझ ही सकते हो कि इसको एक लिस्टिंग है बहुत ही शानदार होने की संभावना बनी हुई है और मौका है कि आपको इसमें निवेश करना चाहिए। तो अभी देख सकते हो कि अभी तक आईपीओ की डेट भी नहीं आ रही, उसके पहले ही पर शेयर हंड्रेड रुपीज़ का तो प्रीमियम चलना शुरू हो चुका है। ऐसे में आपके लिए काफ़ी अच्छा मौका है। अब यहाँ पे इसके बुक रनिंग लीड मैनेजर की बात करें तो आईपीओ के लिए JM financial limited, Citi group global market, इसके अलावा देखें तो बोफा सिक्योरिटीज़ को यहाँ पे नियुक्त किया गया है जो इस आईपीओ को पूरा करेंगे। तो कुल मिला के देख सकते हो कि काफ़ी शानदार खबर है tata motors के लिए और इस इस आईपीओ में आपको निवेश करना चाहिए। आईपीओ आपको अच्छा रिटर्न दे सकता है। अब यहाँ पे देखते हो कि शेयर खान की तरफ से भी यहाँ पे बाय की कॉल दी है और शेयर खान ने यहाँ पे 720 का टारगेट दिया है। जिस तरह से देखें तो इन्होंने अभी कल की प्राइस भी बढ़ाई है सत्रह जुलाई से, तो इससे इनका रेवेन्यू बढ़ता हुआ दिखाई देगा। और दूसरी तरफ देखें तो ईवी सेगमेंट में इनके जो जितने भी व्हीकल है वो काफ़ी अच्छे पॉपुलर भी हो रहे हैं और काफ़ी अच्छी तेज़ी से मार्केट में अपनी हिस्सेदारी भी बढ़ा रहे हैं। तो ये जो सारी बातें साबित करी है कि आने वाले समय tata motors एक बहुत ज़बरदस्त रिटर्न देने को तैयार है। यानी अगर आप इसको पाँच साल के लिए होल्ड करते हो तो स्टॉक आने वाले समय में पच्चीस सौ तक भी जा सकता है, क्योंकि जिस तरह से देखें तो पैंसठ रुपये का स्टॉक सिर्फ तीन साल में अगर साढ़े छः सौ तक जा सकता है, तो जिस तरह से अब माहौल पॉजिटिव बना, उस समय कंपनी लॉस में थी, अब प्रॉफिट में आ चुके हैं, तो बिल्कुल ये पच्चीस सौ तक भी जा सकता है। यहाँ पे इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आ चुका है। प्रमोटर की होल्डिंग देख सकते हो कि forty six point three nine percent के आसपास है, जो तीन क्वार्टर से अनचेंज है। One point eight two percent के शेयर गिरवी है, जो बहुत ही छोटी अमाउंट है। एफ आई की बात करूँ, उन्होंने जम के खरीदारी की लगातार। दिसंबर में उनकी thirteen point eight nine percent की होल्डिंग थी, मार्च में ये fifteen point three four percent तक आ गई और जून क्वार्टर आते थे देख सकते हो कि एफ आई ने seventeen point seven two percent की होल्डिंग कर ली है, यानी ज़बरदस्त निवेश किया है एफ आई ने tata motors के अंदर। अगर बात डी आई की करें तो fifteen point zero five percent की होल्डिंग थी दिसंबर में, जो मार्च में बढ़ के fifteen point six five six percent तक आ गई। इस बार थोड़ा सा उन्होंने प्रॉफिट बुकिंग किया क्योंकि स्टॉक काफ़ी दौड़ा था, तो seventeen point three four percent की होल्डिंग यहाँ पे देख सकते हो कि जून क्वार्टर में डी आई की है। म्यूचुअल फंड की बात करूँ, उनकी six point nine three percent की होल्डिंग थी दिसंबर क्वार्टर में, जो मार्च में बढ़ के eight point nine eight percent तक आ गई और इस जून में उन्होंने भी प्रॉफिट अपना बुक किया और eight point six nine percent की होल्डिंग है। तो यहाँ पे जनरल पब्लिक की बात करूँ, उनकी होल्डिंग twenty four point six five percent के आसपास थी दिसंबर क्वार्टर में, जो मार्च में घट के twenty point seven one percent के आसपास आ गई और जून क्वार्टर में घट के eighteen point five five percent तक आ गई। तो जनरल पब्लिक की होल्डिंग लगातार घट रही है, जबकि आप देखें तो एफ आई जम के खरीदारी करें। अब ये देख सकते हो कि जनरल पब्लिक के आसपास में एफ आई की भी खरीदारी और डी आई की, तीनों ने लगभग मिलकर एक जैसे ही शेयर खरीदे हुए और ये इशारा है कि स्टॉक आने वाले समय कमाल कर सकता है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए काफ़ी अच्छा मौका है, आपको tata motors में खरीदारी करनी चाहिए और साथ में टाटा टेक्नोलॉजी के IPO में भी आपको अप्लाई करना चाहिए। अगर आपको शेयर लग जाते हैं तो आपको अच्छा यहाँ पे रिटर्न मिलने की संभावना बनेगी, क्योंकि ग्रे मार्केट में अच्छा खासा प्रीमियम इस समय शुरू हो चुका है, जबकि अभी डेट भी नहीं आई है। जैसे जैसे डेट का ऐलान होगा ये प्रीमियम और बढ़ता हुआ भी दिखाई देगा। तो कुल मिला के निवेश का अच्छा जरिया बनता है और tata motors टाटा ग्रुप की मजबूत कंपनी है, क्योंकि लॉस से प्रॉफिट में आ चुकी है।
2016 के बाद पहली बार डिविडेंड का ऐलान भी किया है। तो ऐसे में इन्वेस्टमेंट बिल्कुल कर लेना चाहिए पच्चीस के टारगेट के साथ, कम से कम पाँच से दस साल के लिए इसको होल्ड कीजिए स्टॉक को। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जो कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.